3.2 question number 5। इस क्वेश्चन को हमें ग्राफ से सोल्व करना है। प्रश्नावली ये जो है वो ग्राफ के लिए है। जो एक आयताकार बाग है, बगीचा है कोई, उनने बोला है कि इस बगीचे की जो लंबाई है, ये जो लंबाई है x मान लेते हैं, चौड़ाई से 4 ज़्यादा है। कितनी है? 4 ज़्यादा है, प्लस 4, इससे ये 4 ज़्यादा है। ऐसा नहीं लिखेंगे, इसे हम y मान लेते हैं, इसे हम x मान लेते हैं। तो हम लिखेंगे सॉल्यूशन में कि जो लंबाई है, लेट लेंथ, जो लंबाई है इसकी वो कितनी x हो गई, एंड जो ब्रेथ है वो y मान लेते हैं, मतलब जो चौड़ाई हो गई वो y हो गई। तो समीकरण क्या बनेगा, जो इक्वेशन क्या बनेगी, आयताकार बाग जिसकी लंबाई चौड़ाई से 4 अधिक है, जो लेंथ है वो 4 मोर देन है उसकी breadth, according to the question, प्रश्नानुसार, अकॉर्डिंग टू the question जो लंबाई है, क्या बोल रहे हैं बेसिकली समझ लो उसको, जो लेंथ है वो ब्रेथ से 4 ज़्यादा है, लंबाई ब्रेथ से 4 ज़्यादा है। ठीक, लंबाई क्या है, x है। मैं हिंदी में भी लिख देता हूँ, लंबाई चौड़ाई, चौड़ाई प्लस बी, ठीक है, length plus breadth is equal plus 4। Length क्या है, x है, ब्रेथ क्या है, y है, और 4 ज़्यादा है। तो इसका समीकरण बना लेते हैं x और y, x minus, समीकरण क्या बनेगा, x minus y equal to 4, समीकरण बन गया नंबर 1। दूसरा समीकरण कहाँ से मिलेगा, दूसरा समीकरण मिलेगा हमें यहाँ से, अर्ध परिमाप, सेमी पैरामीटर। जो सेमी पैरामीटर है कितना दिया है, 36 दिया है, ठीक है। तो फुल पैरामीटर क्या होगा, चलो ठीक, सेमी पैरामीटर रहने दो, और हम यहाँ क्या जो अर्ध परिमाप है वो है ये अर्ध परिमाप 36 मीटर है। तो आयत का परिमाप, perimeter of rectangle, perimeter of रेक्टेंगल क्या होता है, 2 into length plus breadth, 2 गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई। ठीक, ये इसका परिमाप का सूत्र है, मतलब रेक्टेंगल का फॉर्मूला, रेक्टेंगल के पेरीमीटर का फॉर्मूला। हाफ पेरीमीटर क्या होगा, हाफ मतलब सेमी पेरीमीटर, बात वही है ना, तो semi perimeter length plus breadth हो जाएगा, केवल 2 हट जाएगा, आधा कर देंगे, ये डबल है ना, इसका आधा करेंगे हम, 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा ना, आधा करना है। ठीक, तो एल लेंथ प्लस ब्रेथ हो जाएगा, मतलब ये अर्ध परिमाप हो जाएगा। ठीक, और अर्ध परिमाप कितना दिया है, 36 लेंथ प्लस ब्रेथ, और लेंथ कितनी है, मतलब लंबाई कितनी है, x है, और ब्रेथ कितनी है हमारी, y है। ठीक, तो सीधा लिख लेते हैं x plus y equal to 36, समीकरण नंबर 2, इक्वेशन नंबर 2 हो जाएगी। दोनों समीकरण बन गए। अब इस दोनों समीकरणों को हमें ग्राफ से सोल्व करना है, ग्राफ बनाना है। ठीक है, ग्राफ बना के इसे सोल्व करेंगे तो दोनों इसको नोट कर लेना है, मैं मिटाने वाला हूँ। इसका हमें एक ग्राफ बनाना है। तो देखो, एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आता है तो हमको पूरी पूरी स्वतंत्रता मिल जाती है कि हमें इसे ग्राफ से सोल्व करना है कि इसको सब्स्टिट्यूशन मेथड लगाना है, प्रतिस्थापन विधि लगाना है, या एलिमिनेशन मेथड विलोपन विधि लगाना है, या क्रॉस मल्टीप्लाई या बस गुणन लगाना है। हम तीनों मेथड में से किसी एक से भी कर सकते हैं, और एक ग्राफ, मतलब चार मेथड है हमारे पास। तो देखो, इसे अगर विलोपन विधि से अगर हल करें, मतलब एलिमिनेशन मेथड से अगर हल करें तो बहुत ईजी हो जाएगा। डायरेक्ट ये कैंसिल हो जाएंगे, ये x x 2x हो जाएगा, इसको हम प्लस कर देंगे कितना हो जाएगा 40, और x की वैल्यू डायरेक्ट निकल आएगी 40/2 इक्वल टू, और x की वैल्यू 20, और x की वैल्यू हम सब्सटीट्यूट कर देंगे इसमें, x का मान समीकरण 1 में, x का मान समीकरण 1 में रखने पर, इसमें समीकरण 1 में हम x का मान रख देंगे तो 20 माइनस y equal to 4 हो जाएगा, तो minus y equal to 4 minus 20 हो जाएगा, minus y equal to minus 16, minus minus cancel, y equal to कितना हो जाएगा 16। y क्या है हमारे पास, ब्रेथ है, मतलब चौड़ाई है, चौड़ाई कितनी हो जाएगी 16 मीटर की, और जो लंबाई है लेंथ लेंथ कितनी हो जाएगी 20 मीटर, ये आंसर आ जाएगा। लेकिन हमें इसमें ग्राफ बनाना है, तो ग्राफ बनाने के लिए ये तो विलोपन मेथड मतलब सब्स्टिट्यूशन मेथड हो गया। ग्राफ बनाने के लिए इधर लिख देता हूँ एलिमिनेशन मतलब विलोपन विधि, ठीक। ग्राफ से यहाँ करता है ग्राफ के लिए क्या करेंगे, y first समीकरण से, समीकरण नंबर 1, समीकरण नंबर 1 वही हमें बॉक्सेस बनाने हैं और यहाँ इसको हम बनाते हैं x के लिए y के लिए। x यहाँ पे तो y equal to क्या, y के लिए क्या हो जाएगा, समीकरण 1 से y equal to क्या हो जाएगा 4, इस समीकरण से y को इधर ले जाते हैं, एक काम करते हैं y को इधर ले जाते हैं, x minus 4 equal to y, तो हम यहाँ लिख देंगे, यहाँ क्या लिख दें y equal to x minus 4, ठीक है। हम क्या लेते हैं अब x की वैल्यू लेंगे 4 डायरेक्ट, 4 अगर यहाँ रखूँगा मैं तो 4 माइनस 4 कितना हो जाएगा 0, और अब मैं यहाँ ले लेता हूँ 8, ठीक है। 8 अगर ले लूँ तो कितना जाएगा 4 आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो x की वैल्यू यहाँ पे भी मैं कितने ले लेता हूँ 4 ले लेता हूँ। अगर मैं x की वैल्यू 4 लूँ तो ये कितना आ जाएगा 32, और अगर मैं यहाँ x की वैल्यू 8 ले लेता हूँ तो यहाँ कितना आएगा 32 में से 4 और घटा दो 28 आएगा। लाइन ग्राफ बनाते हैं। अब हमें पॉइंट लेना है, ये 4 है और ये 0 है, ये 4 और ये 0, तो अपना पॉइंट कहाँ बन गया, कोऑर्डिनेट्स क्या बन गया ये वाला। अब वो 8 है वो 4 है, तो 8 और 4 ये बन गया, ठीक है। इसका 8 इसका 4, ये वाला पॉइंट बन गया। इसकी एक लाइन बना लेते हैं अपन, ठीक है, ये लाइन बन गई इसकी। अब हमें ये देखना है कि इसकी लाइन कहाँ जाती है, 4 और 32, x का क्या है 4 और इसका कितना 32, तो यहीं पे आएगा, ये पॉइंट आ गया। ये 8 है तो ये 28 है, इसका पॉइंट कहाँ जाएगा 8 और 28 वाला यहाँ पे, ठीक है। ये आ गया 8 और क्या लिए 28 वाला। तो हम देखते हैं ये वाली जो लाइन है वो कहाँ से निकलेगी, ये जा रही लाइन, ठीक। ये है 20, ठीक, कहाँ आ गया 20 पे, और ये कहाँ है 16 पे। मतलब ये जो इंटरसेक्ट पॉइंट हमारा मिला है, x की वैल्यू 20 है और y की वैल्यू 16 है। x मतलब जो लेंथ हमारी लंबाई थी L कितनी आ गई 20 मीटर की, और y जो हमारी चौड़ाई थी ब्रेथ कितनी आ गई 16 मीटर। ये आंसर आ गया। ऐसा ये ग्राफ बन जाएगा। इसे सब्सटीट्यूशन से भी कर सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई से भी करते हैं, जो इजी हमें लगे हम वो करेंगे। और अगर किसी क्वेश्चन में लिखा आ जाए कि कोई किस मेथड से करना है, अगर ग्राफ से लिखा है तो ग्राफ से करना है, एलिमिनेशन यानी विलोपन विधि से करना है तो विलोपन लिखा हो तो वही भी मेथड से करना है, ठीक है। अब अगर कभी कभी ये होता है कि यहाँ कोई पॉइंट कुछ किसी ने कुछ लिए होते हैं, किसी ने कुछ लिए लेते हैं, किसी के पॉइंट अलग आते हैं, किसी के पॉइंट अलग आते हैं, लेकिन जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिलेगा ना वो यही मिलेगा। करके देखना है, यहाँ पर आओ, इसकी जगह मैं 4 नहीं ले रहा, 8 भी नहीं ले रहा, ठीक है। अपन इस ये वाली, ये जो लाइन है ना, ये फर्स्ट इक्वेशन वाली, इस लाइन के बारे में बात कर रहे हैं केवल। इस लाइन पर अगर मान के चलो ये लाइन हमें मिली नहीं है अभी, ठीक। x की जगह मैं अगर ले लूँ 12 ले लेता हूँ, ठीक है, कितना ले लिया 12। अगर मैं 12 रखूँ यहाँ पे, 12 में से 4 गए तो कितने आएंगे 8, और यहाँ पे मैं 16 ले लूँ तो 16 में से 4 गए तो कितने आएंगे 12। चलो 20 ले लेता हूँ, 20 ले लूँ तो यहाँ कितना जाएगा 16, ठीक। अब देखो 12 और 8, 12 कहाँ ये है और 8 कहाँ पे ये है, तो 12 और 12 एक्स का और 8 के यहाँ का ये वाला, कहाँ आ रही पॉइंट, ये मिल रहा है पॉइंट, इसी लाइन के ऊपर मिला ना, ठीक है। और दूसरा क्या है 20 और 16, 20 ये है और 16 ये है, तो यही मिल गए, यही का यही पॉइंट मिल गया। अगर ये और ये पॉइंट हमें मिलते पहले तो लाइन यहीं से निकलती कि नहीं निकलती, तो ये वाले पॉइंट हमें ना मिलते, ये वाले पॉइंट मिलते तो लाइन कहाँ से आती, यही की यही आती, ठीक। तो अब वही बोलता हूँ कि पॉइंट कुछ भी हो, ये जो लाइन है लाइन वहीं से निकलेगी, क्योंकि इक्वेशन तो यही है ना। इक्वेशन क्या है, x minus y equal to 4, और इसकी इक्वेशन क्या है, x plus y equal to 36। इस इक्वेशन से कोई भी पॉइंट मिल जाए, कैसे भी पॉइंट मिल जाए, इन पॉइंट के अलावा कुछ भी पॉइंट मिले कोई दूसरे, लाइन तो यहीं से निकलना है, और पॉइंट जो लाइन है दोनों वो यहीं पे इंटरसेक्ट करेंगी, 20 और 16 पे ही इंटरसेक्ट करेंगी। क्वेश्चन नंबर 6 है, एक इक्वेशन दी रखी है, ये वाली एक इक्वेशन है हमारे पास 2x plus 3y minus 8 equal to 0। इसको हम सीधा लिख लेते हैं x plus 2x 3y equal to 8 लिख लेते हैं। ठीक है, इस इक्वेशन के साथ एक और दूसरी इक्वेशन होगी, वो हमें निकालना है। यदि वो इक्वेशन जो दूसरी हमें निकालना है वो इक्वेशन इसके साथ प्रतिच्छेदी मतलब इंटरसेक्ट लाइन बने। इंटरसेक्ट लाइन कब होती है? जब ये और ये दोनों मैच नहीं करते। a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2। ये कब कंडीशन हो? सीधा सीधा हमें सिर्फ इसको चेंज कर देना है, 3x plus 2y equal to 8। देखो a1 upon a2 क्या आएगा, 2 upon 3 equal to 3 upon 2, not equal to हो जाएगा। तो ये इंटरसेक्ट लाइन होगी, प्रतिच्छेदी रेखा होगी। सिर्फ इन दोनों को चेंज कर दो, आगे पीछे कर दो बस, और कुछ नहीं करना, कोई प्लस माइनस नहीं, कोई ज़्यादा वो नहीं। समांतर कब होती हैं, मतलब पैरेलल लाइंस कब होंगी? पैरेलल लाइंस कब होती हैं? जब तीनों बराबर होते हैं। पैरेलल लाइंस कब होती हैं? जब a1 upon a2 b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2 हो। इस कंडीशन में हमें अब ये देखना है कि ये तो 2 है ही, ये क्या है, 2 है, a2 की वैल्यू पता नहीं है, ये b क्या है, 3 है, इसकी वैल्यू पता नहीं है, ये कितना है -8, इसकी वैल्यू हमें पता नहीं है। यहाँ हमें कुछ ऐसा रखना है नंबर कैंसिल होने के बाद इसके बराबर आ जाए। जैसे मैं अगर यहाँ पे 4 रखूँ तो यहाँ पे मुझे कितना रखना पड़ेगा, 6, क्योंकि इसको कैंसिल करूँगा तो 1/2 आएगा, इसे कैंसिल करूँगा तो भी 1/2 आएगा। इसी वजह से a1 upon a2 b1 upon b2 के इक्वल हो पाएगा। यहाँ मैं कुछ भी रख दूँ जो not equal to आएगा, कुछ भी रख सकते हैं, कोई भी वैल्यू बना सकते हैं, तो यही रख देते हैं। यहाँ कितना है, 4 है, इसको 4x बना देता हूँ। ये कितना आ जाएगा, 6 3 6y equal to 9 कर देते हैं। यदि ये नहीं बनाना हो तो कुछ और बना सकते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पे 8 लिख दूँ, इस 4 की जगह मैं कितना लिख दूँ, 8 लिख दूँ, तो ये 1/4 होगा। अब ये 3 के पहाड़े में 4 बार क्या आता है वो ही रखना पड़ेगा ना, 12। तो यहाँ 8x 12y हो जाएगा। यहाँ कुछ भी लिख दो क्योंकि ये बराबर होनी नहीं है, ठीक है। तो कोई भी इक्वेशन बन सकती है, या तो ये लिख सकते हैं हम या फिर कुछ और बना दो, 10 लिख दो तो ये 15 हो जाएगा, क्योंकि ये जो अनुपात है ना, इनका जो रेशियो है वो ही बराबर लेना है हमें, और कुछ नहीं। तो इन तीनों में से हम कुछ भी इक्वेशन लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब संपाती पे जाओ, इसमें क्या होता है, तीनों इक्वेशंस बराबर होती हैं, तीनों रेशियो बराबर होते हैं। a1 upon a2, b1 upon b2 equal to c1 upon c2, तीनों बराबर होते हैं। सेम वो काम हम यहाँ पे करेंगे। इसमें भी हम वही 4x plus 6y equal to, देखो 2 upon 4 equal to 3 upon 6 equal to 8 upon कितना लिखना पड़ेगा, 16, क्योंकि ये कटेंगे तो 1/2, ये कटेंगे तो 1/2, ये भी कटेंगे तो 1/2। ठीक, तीनों का अनुपात जो है बराबर आना चाहिए, तो यहाँ पे होगा 16। ऐसे ही इसको भी बढ़ा सकते हैं, 8x कर सकते हो, इसको 12y कर सकते हैं, वो तो 8 4 बार है ना, तो 8 के पहाड़े में 4 बार में क्या आएगा, 8 चौको 32 लिख सकते हैं। ये इक्वेशन तो वही है, ये जो इक्वेशन है ना, सेम इक्वेशन है दोनों, क्योंकि अनुपात दोनों का सेम आ रहा है। ठीक, क्वेश्चन नंबर 7 है, इक्वेशन दे रखी है हमें, इन दोनों इक्वेशन से जो इंटरसेक्ट लाइन आएगी, एक इंटरसेक्ट लाइन मिलेगी जो पॉइंट मिलेगा, ठीक है, और एक्स एक्सिस जो होगा यहाँ पे, ये जो एक्स एक्सिस है, इस एक्स एक्सिस और वो दो लाइन जहाँ भी क्रॉस कर रहे हैं, एक पॉइंट यहाँ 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 कहीं भी मिल सकता है, तो इन दोनों पॉइंट, ये वाला पॉइंट और ये लाइन है, इन लाइनों से बना एक ट्रायंगल त्रिभुज, इन तीनों त्रिभुज के तीनों शीर्षों के निर्देशांक हमें बताने हैं, ट्रायंगल के कोऑर्डिनेट्स बताने हैं। पहले तो पॉइंट निकालो, ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस हो गया, तो दोनों समीकरण को लिख लेते हैं सॉल्यूशन में। X minus y equal to -1 कर दो और 3x plus 2y equal to 12 कर दो। समीकरण नंबर 1 हो गया और समीकरण नंबर 2 हो गया। तो समीकरण नंबर 1 से बाय इक्वेशन फर्स्ट, वही वाला बॉक्स ग्राफ बनाना है भाई, बॉक्स तो बनाना पड़ेगा। एक्स वाई, तो y equal to क्या, यहाँ से x minus y equal to -1 लिखा है, लिखा है, ये पहली वाली इक्वेशन, इसी को ले लो, +1 इक्वल टू 0, y को उधर पहुंचा देते हैं तो x plus 1 equal to y हो जाएगा, तो मतलब y equal to x plus 1। ठीक है, अगर मैं x की वैल्यू 1 लेता हूँ तो y की वैल्यू कितनी आएगी 2, और अगर मैं x की वैल्यू 2 लेता हूँ तो y की वैल्यू कितनी आएगी 3। ठीक है, दूसरा समीकरण ले लेते हैं, समीकरण नंबर 2, यहाँ पे देखो क्या है, 3x plus 2y minus 12 equal to 0, ये वाली ले लो बराबर 12, उधर पहुँचाना ही है उसे, यही काम कर लो। ये माइनस में हो जाएगा, y minus में हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगी, हमें इनकी ज़रूरत ही नहीं है, इन्हें छोड़ो। समीकरण नंबर 1 यही है, समीकरण नंबर 2 ये है, ठीक है। समीकरण 2 लिया 3x plus 2y minus 12 equal to 0, तो 3x y के इक्वल लाना है ना, तो माइनस 12 इक्वल टू y के, हमें अब y के इक्वल में लेके आना है, तो 2y यहीं रहेगा, ये 12 जो है उधर चला जाएगा, प्लस का हो जाएगा और माइनस का 3x हो जाएगा, तो y equal to क्या हो जाएगा 12 3x upon 2, ठीक। इसके लिए बॉक्स बनेगा। अब भाई इसको सॉल्व करना है, x की वैल्यू तो ये है और y की वैल्यू क्या होगी 12 माइनस 3x upon 2। X की वैल्यू इंडिपेंडेंट और ये डिपेंडेंट वैल्यू है x के ऊपर। जो x की वैल्यू आएगी, जो भी x की वैल्यू आएगी हमारी, जैसे x की वैल्यू मैं कितनी ले लूँ, 0 ले लेता हूँ, 0 लेता हूँ, सबसे सिंपल है 0। अगर 0 मैं x की जगह पर रखूँगा, यहाँ x की जगह पर मैं 0 रखूँगा तो ये 0 हो जाएगा, ये 0 हो जाएगा, 3 से गुणा होगा तो माइनस होगा नहीं, इसको काट दूंगा कितना आ जाएगा 6, ठीक है। अब x की वैल्यू अपन को एक पॉइंट और चाहिए। अब x की वैल्यू क्या लें कि 12 माइनस होने के बाद ये कट जाए पूरा पूरा, एक अगर मैं लेता हूँ तो 3 आ जाएगा, 3 एकम 3 हो जाएगा, और 12 में से 3 जाएगा तो कितना आएगा 9, 9 में 2 का भाग होगा नहीं, ठीक। अगर मैं x की वैल्यू 2 लेता हूँ तो 3 दूनी कितना हो जाएगा 6, और 6 12 में से घटाएंगे तो कितना आएगा 6, ये कट गया। तो मैं x की वैल्यू कितनी ले लूँ अब 6, और ऐसे काट दूंगा तो कितना आ जाएगा 3, ठीक है। देखो 12 माइनस 3 गुणा 2, 3 गुणा 2 कितना हो जाएगा 6, और बटे में 2 लिखा है तो इसको पहले तो इसको घटा दो, 6 बटे 2, इसको काट देंगे कितना आ जाएगा 3, ये वैल्यू मिल गई। अब इसमें रखना है, इसका ग्राफ मैं आपको नोटबुक पे बना के बताऊंगा, इस बोर्ड पर तो बन नहीं रहा।